दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें।
आज की सबसे पहली खबर, शीतलहर का प्रभाव, स्कूल हो सकते हैं बंद। बिहार में न्यूनतम तापमान सात डिग्री सेल्सियस हुआ तो स्कूल होंगे बंद। अभी न्यूनतम तापमान 11 डिग्री सेल्सियस। जी हाँ, बिहार में शीतलहर को देखते हुए स्कूलों को बंद करने का आदेश जारी हो सकता है। क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रुप की बैठक भी माना गया है कि कोरोना की पैनिक स्थिति बिहार में नहीं है, पर अब यह तय हुआ है कि न्यूनतम तापमान सात डिग्री सेल्सियस या इससे नीचे हुआ तो स्कूलों में सुबह की कक्षाएं बंद कर दी जाएगी। अभी बिहार में न्यूनतम तापमान ग्यारह डिग्री सेल्सियस। राज्य में शीतलहर बढ़ने की आशंका है, यह बढ़ा तो स्कूल बंद होंगे। बिहार शिक्षा परियोजना के निदेशक श्रीकांत शास्त्री ने इस आशय का आदेश सभी डीओ को जारी कर दिया है। शिक्षा विभाग ने जिलों को शीतलहर में उचित कदम समय रहते उठाने का निर्देश दिया है। राज्य में दिसंबर के अंतिम सप्ताह से जनवरी के तीसरे सप्ताह तक शीतलहर की स्थिति रहती है, इसीलिए इस पर विभाग की नजर है। इसी को देखते हुए निर्देश जारी किए गए हैं। बड़ी खबर, बिहार में आज से तेज चलेगी पछुआ हवा, दो से तीन डिग्री और गिरेगा तापमान, बढ़ेगी ठंड। जी हाँ, बिहार में पछुआ हवा का प्रभाव बढ़ने लगा है। 10 से 15 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवा चलने की वजह से अधिकतम और न्यूनतम तापमान गिरने लगा है। पिछले 24 घंटे में 14 शहरों के न्यूनतम और 15 शहरों के अधिकतम तापमान में कमी आई है। सबसे कम पारा पूसा में सात दशमलव आठ डिग्री दर्ज किया गया है। एक दो जगहों पर घने कोहरे की वजह से दृश्यता काफी कम रही। मौसम विज्ञान केंद्र के अनुसार सुबह में पछुआ हवा के प्रभाव में और तेजी आएगी, इससे पारा दो से तीन डिग्री तक और नीचे आएगा। सुबह और शाम के अलावा दिन में भी ठंड बढ़ेगी। बड़ी खबर, बिहार में मद्य निषेध सिपाही की बम्पर वैकेंसी, तीन सौ पैंसठ पदों पर आवेदन की तारीख जारी। जी हाँ, बिहार में शराबबंदी कानून को सख्ती से लागू कराने के लिए पुलिस व मद्य निषेध विभाग लगातार सक्रिय हो चुका है। बिहार में पुलिस विभाग के अंदर सरकारी नौकरी का एक सुनहरा मौका सामने है। मद्य निषेध उत्पाद एवं निबंधन विभाग के अधीन मद्य निषेध सिपाही के तीन सौ पैंसठ पदों के लिए बहाली निकली है। इसके लिए 19 दिसंबर यानी आज से आवेदन की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। ऑनलाइन आवेदन की अंतिम तारीख 18 जनवरी 2022 रखी गई है। जानकारी के लिए बता दें कि अभ्यर्थियों को इस बहाली में शामिल होने के लिए इंटर पास होना अनिवार्य है। इसके अलावा भी अन्य शर्त इसमें निर्धारित किया। जिन अभ्यर्थियों के आवेदन पत्र वैध पाए जाएंगे उनके लिए पहले लिखित परीक्षा का आयोजन किया जाएगा। लिखित परीक्षा में चयनित अभ्यर्थियों का चयन शारीरिक दक्षता परीक्षा के लिए होगा।
बड़ी खबर, बिहार के साढ़े तीन लाख शिक्षकों के लिए खुशखबरी, जल्द बढ़ सकती है सैलरी, कैलकुलेटर तैयार। जी हाँ, बिहार के साढ़े तीन लाख नियोजित शिक्षकों व पुस्तकालय अधीक्षकों की वेतन वृद्धि का मामला और आगे बढ़ गया है। एनआईसी ने इनके वेतन निर्धारण के लिए पे फिक्सेशन कैलकुलेटर तैयार कर लिया है। आपको बता दें कि 1 अप्रैल 2020 के प्रभाव से शिक्षकों को 15 फीसदी वेतन वृद्धि का लाभ देने का सरकार ने निर्णय लिया है। माध्यमिक शिक्षा निदेशक मनोज कुमार ने कहा कि शीघ्र ही कैलकुलेटर लॉन्च कर दिया जाएगा ताकि वेतन निर्धारण पारदर्शी तरीके से किया जा सके। बैठक में माध्यमिक निदेशक ने पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप के पेंडिंग रहने की समीक्षा की, निर्देश दिया कि शीघ्रता से आवेदन का सत्यापन कराए, ऐसे तैयारी रखें कि 15 जनवरी से वितरण किया जा सके। अगली बड़ी खबर, सीएम नीतीश के इस फैसले से बिहार के पाँच लाख से अधिक गन्ना किसानों को होगा लाभ। जी हाँ, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने गन्ना किसानों के लिए सौगात दी है। राज्य सरकार एवं बिहार शुगर मिल्स एसोसिएशन की सहमति से गन्ना किसानों के हित में वर्ष 2021-22 के पेराई सत्र के लिए सभी प्रभेदों के गन्ना मूल्य की दरों में वृद्धि की गई है। शनिवार को मुख्यमंत्री ने स्वयं ट्वीट करके इस निर्णय की जानकारी दी है। उत्तम प्रभेद का मूल्य तीन सौ पंद्रह रुपये से बढ़ाकर तीन सौ पैंतीस रुपये प्रति क्विंटल, सामान्य प्रभेद का मूल्य दो सौ पंचानवे रुपये से बढ़ाकर तीन सौ पंद्रह रुपये और निम्न प्रभेद का गन्ने का मूल्य दो सौ बहत्तर रुपये से बढ़ाकर दो सौ पचासी रुपये प्रति क्विंटल किया गया है। सदन रहे कि सरकार के इस निर्णय से राज्य के पाँच लाख से अधिक किसानों को इसका सीधा लाभ होगा, उससे उनकी आर्थिक स्थिति बेहतर होगी। बड़ी खबर, बिहार में पिछले 24 घंटे में मिले छह नए कोरोना संक्रमित। जी हाँ, बिहार में कोरोना जांच अभियान के तहत पिछले 24 घंटे में छह नए कोरोना संक्रमित मरीजों की पहचान की गई है। इनमें पटना, गया, किशनगंज, मुजफ्फरपुर, पूर्णिया व रोहतास में एक एक नए कोरोना संक्रमित मरीज मिले हैं। राज्य के शेष बत्तीस जिलों में नए संक्रमित नहीं मिले हैं। वहीं पिछले 24 घंटे में राज्य में एक लाख छिहत्तर हजार पाँच सौ बहत्तर सैंपल की कोरोना जांच की गई और संक्रमण दर शून्य रही, जबकि इस दौरान राज्य में छह कोरोना संक्रमित मरीज इलाज के बाद स्वस्थ हो गए और संक्रमितों के स्वस्थ होने की दर अंठानवे दशमलव बत्तीस फीसदी रही। इस दौरान राज्य में किसी भी संक्रमित मरीजों की मौत नहीं हुई है। अगली बड़ी खबर, देश में 111 हुई ओमिक्रॉन संक्रमितों की संख्या, केंद्र ने लोगों को चेताया। जी हाँ, देश में कोरोना वायरस के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन का खतरा बढ़ता ही जा रहा है। शुक्रवार को देश में 22 नए ओमिक्रॉन मामलों की पुष्टि हुई है। इसके बाद संक्रमितों की कुल संख्या 111 हो गई है। ओमिक्रॉन के ज्यादा मामले राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में 12 मिले हैं। इसके अलावा महाराष्ट्र में 8 और केरल में 2 मामले आए हैं। देश में नए वेरिएंट के सबसे अधिक मामले महाराष्ट्र में हैं। यहाँ कुल 40 लोगों में इसकी पुष्टि हुई है। वहीं दिल्ली में 22 और राजस्थान में 17 मामले अब तक आए हैं। ओमिक्रॉन के लगातार बढ़ते मामलों के बीच सरकार ने लोगों को सावधानी बरतने की सलाह दी है।
अगली बड़ी खबर, बिहार में ई क्लिनिक की शुरुआत, बड़े डॉक्टर को दिखाने के लिए अब लोगों को दूसरे शहर में नहीं जाना पड़ेगा। जी हाँ, राज्य की स्वास्थ्य सेवा दुरुस्त करने के लिए ई क्लिनिक को लॉन्च किया गया। स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने ई क्लिनिक की शुरुआत की। उन्होंने बताया कि बिहार में तत्काल सौ क्लिनिक बिहार में काम करेंगे, इसके बाद इसकी संख्या बढ़ेगी। ई क्लिनिक के साथ अगले एक वर्ष में एक करोड़ लोगों का इलेक्ट्रॉनिक स्वास्थ्य रिकॉर्ड भी बनाया जाएगा। ई क्लिनिक के लॉन्चिंग के मौके पर स्वास्थ्य मंत्री ने कहा कि ये एक बहुत अच्छी शुरुआत है। बिहार के पढ़े लिखे लोग पूरी दुनिया में ख्याति अर्जित कर रहे हैं, लेकिन इस मामले में खास बात यह है कि दुनिया में ख्याति अर्जित करने के बाद लोग अपने बिहार की उन्नति के लिए भी काम कर रहे हैं। ऐसे लोग बिहार के स्वास्थ्य व्यवस्था बेहतर करने के लिए प्रयास कर रहे हैं, जो अत्यंत सराहनीय है। अगली बड़ी खबर, बिहार में बड़ी बेरोजगारी दर पहले नंबर पर है हरियाणा, झारखंड की स्थिति ठीक। जी हाँ, अभी नीति आयोग की रिपोर्ट में बिहार को फीसदी राज्य का दर्जा मिल चुका है। इस पर राजनीतिक गर्मी है कि इसके बाद एक और रिपोर्ट नीतीश सरकार के लिए टेंशन पैदा करने वाली है, साथ ही विपक्ष को और मुद्दा देने वाली है। Centre for monitoring Indian economy की ताजा रिपोर्ट में बताया गया कि बिहार में बेरोजगारी बढ़ी है। अक्टूबर के तेरह दशमलव नौ प्रतिशत की तुलना में नवंबर में चौदह दशमलव आठ प्रतिशत बड़ी दर दर्ज की गई है। सितंबर के 10 प्रतिशत से तुलना करें तो दो महीने के भीतर बेरोजगारी दर में चार दशमलव आठ प्रतिशत का इजाफा हुआ है। हालाँकि नवंबर में देश के कई अन्य राज्यों में भी बेरोजगारी दर बढ़ी है। साधन संपन्न हरियाणा इस मामले में शीर्ष पर रहा, वह उनतीस दशमलव तीन प्रतिशत बेरोजगारी दर्ज की गई है। वैसे अन्य राज्यों की तुलना करें तो हरियाणा के अलावा राजस्थान और जम्मू कश्मीर से बिहार की हालत अच्छी है। झारखंड में यह ग्यारह दशमलव दो प्रतिशत है। अगली बड़ी खबर, नए साल पर तेजस्वी निकालेंगे बेरोजगारी हटाओ या बोले हर मोर्चे पर फेल रहा है राज्य की सरकार। जी हाँ, बिहार विधानसभा के नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव शादी के करीब एक सप्ताह बाद फिर एक्शन में आ गए हैं। शनिवार को वे शादी के बाद पहली बार राजद कार्यालय पहुँचे। यहाँ प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह ने पार्टी की टोपी गमछा देकर उनका स्वागत किया। इस अवसर पर तेजस्वी ने एक बार फिर राज्य सरकार पर हमला बोला है। कहा कि अधिकारियों के घर की जा रही है छापेमारी महज दिखावा है। यहाँ के बाद तेजस्वी वार्ड सचिव संघ के धरना का समर्थन करते गर्दनी बाग भी पहुँचे। साथ ही उन्होंने कहा कि खरमास के बाद हर जिलों में बेरोजगारी हटाओ यात्रा पर निकलेंगे, सरकार की रियल पिक्चर जनता को दिखाएँगे। समापन पर पटना के गांधी मैदान में बेरोजगारी रैला का आयोजन किया जाएगा। उन्होंने सवालिया लहजे में कहा कि 19 लाख रोजगार कहाँ गए। इससे पूर्व नेता प्रतिपक्ष ने कहा कि इंजीनियर के आवास पर क्यों छापेमारी चल रही है इसका पता नहीं, लेकिन राज्य में इतने बड़े बड़े मामले हुए, राज्य में पचहत्तर घोटाले हुए, कई मंत्रियों पर भ्रष्टाचार के आरोप लगे, हत्या तक के आरोप लगे, लेकिन कहाँ कुछ हुआ, सुशासन कहाँ है, ये छापेमारी बस आईवास है।
अगली बड़ी खबर, बिहार के मुजफ्फरपुर में जहरीली हुई हवा, पटना और गया में थोड़ी राहत, यूपी के शहरों की तुलना में फिर भी बुरा हाल। जी हाँ, हाल के दिनों में पछुआ की गति तेज होने के कारण बिहार के प्रमुख शहरों में प्रदूषण पर ब्रेक लगा है। चाहे देश की राजधानी दिल्ली हो या बिहार की राजधानी पटना, यह स्थिति सभी जगह देखी जा रही है। उत्तर प्रदेश के शहरों की स्थिति भी सुधरी है। जैसे जैसे पछुआ की गति में तेजी आ रही है, वैसे वैसे प्रदूषण में कमी आई है। कुछ दिन पहले दिल्ली में एयर क्वालिटी इंडेक्स 400 से ऊपर पहुंच गया था, लेकिन एक सप्ताह से पछुआ के प्रवाह में गति आने से स्थिति बेहतर हुई है। 17 दिसंबर को दिल्ली का एयर क्वालिटी इंडेक्स 325 रिकॉर्ड किया गया। पटना की एयर क्वालिटी में सुधार हुआ है। यहाँ पर शुक्रवार को एयर क्वालिटी इंडेक्स 270 रिकॉर्ड किया गया। इससे पहले यह 300 से 350 के आसपास रहा। वहीं मुजफ्फरपुर की हवा अभी भी जहरीली है। यहाँ की एयर क्वालिटी इंडेक्स अभी तीन सौ उनचास रिकॉर्ड की गई है। बड़ी खबर, बिहार में जिला परिषद अध्यक्ष, प्रमुख, उप सरपंच, उप मुखिया व अन्य पदों के चुनाव की तिथि जारी। जी हाँ, बिहार में त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव संपन्न होने के बाद अब उप मुखिया, जिला परिषद अध्यक्ष और उप सरपंच समेत अन्य पदों के निर्वाचन की तिथि भी सामने आ गई है। बिहार में पंचायत चुनाव के संपन्न होने के बाद अब राज्य निर्वाचन आयोग ने शपथ ग्रहण और उप मुखिया, उप सरपंच, प्रमुख, उप प्रमुख के साथ साथ अध्यक्ष, उपाध्यक्ष के निर्वाचन का कार्यक्रम जारी कर दिया है। मीडिया रिपोर्ट के अनुसार उप मुखिया और उप सरपंच के लिए 24 दिसंबर से लेकर 31 दिसंबर तक निर्वाचन का नोटिफिकेशन जारी किया गया है। वहीं पंचायत समिति प्रमुख और उप प्रमुख 27 दिसंबर से 3 जनवरी तक चुने जाएंगे। जिला परिषद अध्यक्ष और उपाध्यक्ष के लिए 27 दिसंबर से 3 जनवरी तक चुनाव कराने का निर्देश दिया गया है। अगली बड़ी खबर, बिहार में चला वाहन जांच अभियान, 426 वाहन चालकों पर लगा जुर्माना, बहत्तर वाहनों की हुई जब्ती। जी हां, हेलमेट, सीट बेल्ट के साथ सभी जिलों में शनिवार को वाहनों के परमिट, प्रदूषण एवं फिटनेस विशेष जांच अभियान चलाया गया। इस दौरान कुल 1530 वाहनों की जांच की गई, जिसमें मोटर वाहन अधिनियम के विभिन्न धाराओं के उल्लंघन पर 426 वाहनों पर जुर्माना लगाया गया। यह अभियान पटना सहित सभी जिलों में परिवहन सचिव संजय कुमार अग्रवाल के निर्देश पर जिला परिवहन पदाधिकारी एमवीआई और एसआई द्वारा चलाया गया। अगली बड़ी खबर, मुख्यमंत्री उद्यमी योजना में सोलह हजार लाभार्थी का हुआ चयन, फरवरी से मिलेगी पहली किस्त। जी हाँ, बिहार में स्वरोजगार की राह पर बढ़ रहे बासठ हजार से अधिक नए उद्यमियों की किस्मत का फैसला होना था। राज्य के सोलह हजार युवा उद्यमियों का चयन किया जाना था, जिन्हें दस लाख रुपए रोजगार के लिए दिए जाएंगे। इनमें से पाँच लाख रुपए लोन के तौर पर, जबकि पाँच लाख रुपए सरकार की ओर से अनुदान के तौर पर दिए जाएंगे। बता दें कि राज्य ब्यूरो पटना सात निश्चय पार्ट टू के तहत मुख्यमंत्री उद्यमी योजना की चार श्रेणियों के लिए सोलह हजार लाभार्थियों का चयन शुक्रवार को कंप्यूटर से रैंडम सिस्टम के तरीके से किया गया। इन लाभार्थियों को पहली किस्त फरवरी से मिलनी शुरू हो जाएगी।
और अंत की बड़ी खबर, मैट्रिक परीक्षा पर पड़ा कोरोना का असर, रजिस्ट्रेशन के बावजूद भी एक लाख छात्रों ने नहीं भरा फॉर्म। जी हाँ, कोरोना संक्रमण का असर मैट्रिक परीक्षा पर भी दिख रहा है। इस बार जितने विद्यार्थियों ने रजिस्ट्रेशन कराया था उससे एक लाख से अधिक छात्र मैट्रिक परीक्षा में शामिल नहीं होंगे। मैट्रिक परीक्षा 2022 के लिए प्रदेश भर से कुल सत्रह लाख उनचास हजार एक सौ सतासी परीक्षार्थियों ने रजिस्ट्रेशन करवाया था, लेकिन इसमें सोलह लाख अड़तालीस हजार आठ सौ चौरानवे ने ही परीक्षा फॉर्म भरा है, जबकि बोर्ड द्वारा कई बार परीक्षा फॉर्म भरने की तिथि भी बढ़ाई गई थी। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि बिहार में बेरोजगारी दर क्यों बढ़ी है, इसका कारण आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।